डेली करंट न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। डेली करंट न्यूज में चर्चा का विषय है, Netherland बना भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य। हाल ही में आए वाणिज्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2023-24 के दौरान अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात के बाद Netherland भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य बन गया है। इस क्रम में Netherland ने ब्रिटेन, हांगकांग, बांग्लादेश और जर्मनी जैसे देशों को पीछे कर दिया है। बता दें कि वर्ष 2021-22 में Netherland भारतीय निर्यात का पांचवा सबसे बड़ा गंतव्य था। पिछले वित्त वर्ष में Netherland को निर्यात होने वाले प्रमुख भारतीय उत्पादों में पेट्रोलियम उत्पाद, बिजली के सामान, रसायन और pharmaceuticals शामिल हैं। वहीं Netherland के साथ भारत का व्यापार अधिशेष पिछले वित्त वर्ष में बढ़कर 17.4 बिलियन डॉलर हो गया, जो कि 2022-23 में 13 बिलियन डॉलर था। आंकड़ों के अनुसार 2023-24 में Netherland को भारत का निर्यात लगभग 3.5% बढ़कर 22.36 अरब डॉलर हो गया, जो कि 2022-23 में 21.61 अरब डॉलर था। व्यापार विशेषज्ञों के अनुसार Netherland बेहतर बंदरगाह और सड़क, रेलवे तथा जलमार्गों के बेहतर नेटवर्क के माध्यम से यूरोप के लिए प्रवेश द्वार बन गया है। बता दें कि यूरोप में जर्मनी, स्विट्जरलैंड, ब्रिटेन और बेल्जियम के बाद Netherland भारत के शीर्ष व्यापारिक साझेदारों में से एक है। साथ ही यह भारत में एक प्रमुख निवेशक भी है। पिछले वित्त वर्ष में भारत ने Netherland से लगभग 5 अरब डॉलर का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्राप्त किया, जो कि 2022-23 में 2.6 अरब डॉलर था। गौरतलब है कि भारत और Netherland के बीच राजनयिक संबंध वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापित हुए थे। अब जान लेते हैं Netherland के बारे में। यह उत्तर पूर्वी यूरोप में स्थित यूरोप महाद्वीप का एक प्रमुख देश है। Netherland की राजधानी एम्स्टर्डम है एवं इसकी प्रशासनिक राजधानी द हेग है। इसकी उत्तरी तथा पश्चिमी सीमा पर उत्तरी सागर स्थित है, वहीं इसके दक्षिण में बेल्जियम एवं पूर्व में जर्मनी है। Netherland को अक्सर हॉलैंड के नाम से संबोधित किया जाता है एवं इसके निवासियों व भाषा दोनों के लिए डच शब्द का प्रयोग किया जाता है। आइए नोट कर लेते हैं अभ्यास प्रश्न। भारतीय निर्यात के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत के शीर्ष तीन निर्यातक देश अमेरिका, संयुक्त अरब अमीरात और Netherland हैं। दो, वर्ष 2021-22 में Netherland भारतीय निर्यात का सातवां सबसे बड़ा गंतव्य था। तीन, Netherland भारत के सबसे अधिक पेट्रोलियम उत्पाद, बिजली के सामान, रसायन और pharmaceuticals का आयात करता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं या फिर हैं? केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर इनमें से कोई नहीं? इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर भेजिएगा और ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।